आइए भक्तों, आज जानते हैं हरियाली तीज 2024 डेट 6 या 7 अगस्त कब है हरियाली तीज, जाने सही तारीख, शुभ मुहूर्त, महत्व और माता पार्वती की आरती। तो एक बार बोलिए प्रेम से शिव जी की जय, माता पार्वती की जय, गौरी पुत्र गणेश भगवान की जय। अखंड सौभाग्य के लिए सुहागिन महिलाएं पति की लंबी आयु और कुमारी कन्या मनचाहा वर पाने के लिए निर्जला व्रत रखती है। जाने मुहूर्त सहित अन्य जानकारी। हिंदू धर्म में हर एक व्रत त्योहार का अपना अपना एक महत्व है। ऐसे ही सावन मास में पड़ने वाली व्रत त्योहार काफी खास होते हैं। भगवान शिव का प्रिय माह सावन मास में उनकी पूजा करने के साथ माँ पार्वती का पूजन किया जाता है। ऐसे ही सावन मास के शुक्ल पक्ष की तृतीया तिथि को हरियाली तीज का पर्व मनाया जाता है। अखंड सौभाग्य सुखी वैवाहिक जीवन के लिए सुहागिन महिलाएं इस व्रत को रखती है। इसके साथ ही कुमारी कन्याएं विवाह में आ रही परेशानी से छुटकारा पाने के लिए, मनचाहा जीवन साथी पाने के लिए शिव जी और माता पार्वती की पूजा करती है। बता दें कि साल में कुल तीन तीज पड़ती है, जिन्हें हरियाली तीज, कजरी तीज और हरतालिका तीज कहा जाता है। ये तीनों तीज ही अखंड सौभाग्य के लिए सुहागिन महिलाएं रखती है। अब बात कर ले हरियाली तीज की, तो इस दिन सुहागिन महिलाएं पति की लंबी आयु और अच्छे स्वास्थ्य के लिए व्रत रखती है। इसके साथ ही मेहंदी, हरे रंग के कपड़े, चूड़ियाँ आदि पहनती है। आइए जानते हैं इस साल कब पड़ रही है हरियाली तीज। इसके साथ ही जानेंगे शुभ मुहूर्त सहित हरियाली तीज आरती। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार हरियाली तीज ही वह दिन है जब माता पार्वती ने कठोर तप करके शिव जी को विवाह के लिए तैयार किया था। इस दिन शिव जी और माँ पार्वती का पूर्ण मिलन हुआ था। इसी के कारण इस दिन शिव जी और माता पार्वती की पूजा करने से कई गुना अधिक फलों की प्राप्ति होती है। हरियाली तीज 2024 तिथि दैनिक पंचांग के अनुसार श्रावण मास के शुक्ल पक्ष की तृतीया तिथि 6 अगस्त शाम सात बजकर बयालीस मिनट पर शुरू हो जाएगी, जो 7 अगस्त 2024 को रात 10 बजे पर समाप्त हो जाएगी। इसीलिए उदया तिथि के हिसाब से हरियाली तीज का व्रत 7 अगस्त 2024 को रखा जाएगा। हरियाली तीज 2024 शुभ मुहूर्त सुबह का मुहूर्त सुबह पाँच बजकर छियालीस मिनट से।
सुबह नौ बजकर छः मिनट तक है। दोपहर का मुहूर्त सुबह दस बज के छियालीस मिनट से दोपहर बारह बज के सत्ताईस मिनट तक है। शाम का मुहूर्त शाम पाँच बज के सत्ताईस मिनट से शाम सात बजकर दस मिनट तक है।
हरियाली
तीज पूजा विधि। हरियाली तीज के दिन सुबह उठकर स्नान करें, नए वस्त्र धारण करें और व्रत का संकल्प ले। इस दिन पूरे दिन निर्जला व्रत रखें, पूजा स्थल की साफ सफाई करें, महादेव और माँ पार्वती की मिट्टी से मूर्ति बनाए, लाल कपड़े पर उन मूर्तियों को स्थापित करें। पूजा की थाली में सुहागन की सभी चीजें रखें, महादेव और माँ पार्वती को वह चीजें अर्पित करें। महादेव और माँ पार्वती मंत्र का ध्यान करें, तीज कथा पढ़े या सुने, अंत में आरती उतारे।
के
शाम के समय यह विधि दोहराए, फिर अगले दिन व्रत का पारण करें।
भी
इस दिन महिलाएं करती है सोलह श्रृंगार। सुहागिन महिलाएं और कुमारी कन्याएं हरियाली तीज का व्रत निर्जला रखती है। व्रत में शाम को भगवान शिव और माता पार्वती की विधि विधान पूर्वक पूजा करती है। पूजा के दौरान महिलाएं सोलह श्रृंगार की वस्तुएं मां पार्वती को अर्पित करती है। पूजा के बाद व्रती चांद का दर्शन करती है तथा उन्हें अर्घ प्रदान करती है।
अब हरियाली।
व्रत पूरा होता है उसके बाद ही कुछ ग्रहण करती है। इस दौरान बिना चांद दर्शन व्रत पूरा नहीं माना जाता है। हरियाली तीज का महत्व। हरियाली तीज के व्रत को काफी शुभ माना जाता है। इस दौरान मानसून का मौसम होता है, जिसके कारण चारों ओर हरियाली ही हरियाली होती है, इसीलिए इसे हरियाली तीज कहा जाता है। इसके अलावा इसे सावन तीज, छोटी तीज और मधुश्रवा तीज के नाम से भी जाना जाता है। हरियाली तीज को भगवान शिव और माँ पार्वती के मिलन से समर्पित है। इस दिन शिव जी ने माता पार्वती को पत्नी के रूप में स्वीकार किया था। इस दिन महिलाएं निर्जला व्रत रखती है। पूरे दिन व्रत रखने के बाद चांद की पूजा करने अपने व्रत को खोलती है। इस दिन विवाहित महिलाओं को ससुराल की तरफ से पारंपरिक कपड़े, चूड़ियां, मेहंदी, सिंदूर, मिठाई आदि दिया जाता है। इस दिन हरे रंग के कपड़े पहनने का विशेष महत्व है। माना जाता है कि इस दिन महिलाएं सोलह श्रृंगार करके अपने पति को हर तरह की बुराइयों से बचाती है, इसीलिए इस दौरान सिंघोड़ा उपहार के रूप में देना शुभ माना जाता है। हरियाली तीज के दिन महिलाएं हाथों और पैरों में खूबसूरत मेहंदी लगाती है। यह पति के लिए प्रीत स्नेह की गहराई को दर्शाता है।